नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Bhakti Bhavna में। दोस्तों, हम आपको आज ज्योतिष शास्त्र के ऐसे ज्ञान जो कि व्यक्ति के जीवन में होने वाली घटनाओं या भविष्य के बारे में बताने जा रही हूँ, जो व्यक्ति के नाम से ही जाना जा सकता है कि व्यक्ति आगे के समय में क्या करने वाला है और क्या बनेगा। दोस्तों, पांच नाम वाले व्यक्ति जन्म से ही मालिक बनकर पैदा होते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप भी श्री राम के भक्त हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्त, बहुत ही अनमोल और अद्भुत ज्ञान के बारे में बताने जा रहे हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में मनुष्य के हर पहलू के बारे में बताया गया, मनुष्य का जन्म किस पल में हुआ है, वह आगे यह क्या बनेगा, आगे इसका भविष्य क्या है। इस प्रकार से जीवन के हर पहलू का ज्योतिष शास्त्र में विख्यान है। दोस्तों, कहा जाता है कि नाम के पहले शुरू होने वाले ये पांच अक्षर वाले व्यक्ति बहुत ही धनवान और जन्म से ही मालिक होते हैं। ये अपने आप में बहुत ही शक्तिशाली होते हैं। दोस्तों, जब बच्चे का जन्म होता है तो उसका जन्म से ही नामकरण कर दिया जाता है। जो नाम जन्म के समय रखा जाता है उसी नाम से दुनिया उस व्यक्ति को जानती है और उसी नाम से बुलाती है। व्यक्ति का आगे का भविष्य व्यक्ति के नाम की राशि से ही जाना जाता है। जो लोग ज्योतिष शास्त्र के बारे में जानकारी नहीं रखते वो लोग हमेशा कहा करते हैं कि नाम में क्या रखा है, जो भी बुला लो। लेकिन दोस्तों, वास्तव में यह तर्क बिल्कुल गलत साबित होता है, क्योंकि एक व्यक्ति के नाम में बहुत कुछ रखा होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नाम का पहला अक्षर ही आपका भविष्य तय करता है, आपके जीवन पर बहुत अधिक असर डालता है। नाम के पहले अक्षर से हमें बहुत सी जानकारियां प्राप्त हो सकती है। जब व्यक्ति शुरुआत में पढ़ाई करने के लिए जाता है तो सबसे पहले उसका नाम ही पूछा जाता है। यह बात तो आप सभी लोगों को पता ही होगी, परंतु कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मालिक बनने के लिए ही जन्म लेते हैं। दोस्तों, ऐसे पांच नाम वाले व्यक्तियों के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं जो हमेशा मालिक बनने के सपने देखते रहते हैं और अपने सपनों को पूरा भी करते हैं। दोस्तों, सबसे से पहले का नाम वाले व्यक्ति, जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर क से आरंभ होता।
है तो इस नाम वाले व्यक्ति अधिकतर अपने कारोबार के बारे में अधिक सोचते हैं। दोस्तों, इस नाम वाले व्यक्ति दूसरों का काम करना पसंद नहीं करते हैं। यह अपना खुद का कारोबार करने के बारे में विचार करते रहते हैं। इनकी सोच की वजह से यह नौकरी नहीं करते, बल्कि मालिक बनने के लिए ये हमेशा प्रयास करते रहते हैं और अंत में ये खुद का बिजनेस करके हैं, मालिक बन जाते हैं। इनका जन्म मालिक बनने के लिए होता है। दूसरा नाम बताया जाता कि ह नाम वाले व्यक्ति होते हैं। इन नाम वाले लोग, जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर ह से आरंभ होता है, यह हमेशा किसी न किसी कारोबार को चालू करने या निवेश करने के बारे में सोच विचार करते रहते हैं। यह कारोबार के क्षेत्र में काफी प्रसिद्धि प्राप्त करते हैं और यह अपने खुद का काम करना अधिक पसंद करते हैं। ये लोग बहुत मेहनती और पराश्रमी होते हैं। दोस्तों, बताया जाता है कि नाम वाले व्यक्ति जिनके नाम का पहला अक्षर म से शुरू होता है, ऐसे लोग बहुत ही दयावान और दूसरों के प्रति आदर सम्मान भाव के होते हैं। ये बहुत ही बुद्धिमान और चतुर होते हैं। यह कोई भी कार्य अपने दिमाग से करते हैं और यह बहुत साहसी भी होते हैं। यह अपने आप को किसी मालिक से कम नहीं समझते हैं और इस नाम वाले व्यक्ति खुद का कारोबार कर लेते हैं, जिससे ये मालिक बन जाते हैं। दोस्तों, आगे कहते हैं कि स नाम वाले लोग, दोस्तों, जिन लीगों के नाम का पहला अक्षर स से शुरू होता है, यह मालिक बनने के लिए ही इनका जन्म होता है। ज्योतिष शास्त्र में भी इस नाम वाले लोगों का व्याख्यान किया गया है। इस नाम के लोग जन्म से ही मालिक होते हैं और यह आगे चलकर अपना खुद का व्यवसाय स्थापित करते हैं और यह किसी दूसरे की नौकरी करना पसंद नहीं करते हैं। दोस्तों, यह अपना पूरा जीवन अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए लगा देते हैं। ये अपने व्यवसाय से काफी लोगों की मदद भी करते रहते हैं। इनका ईश्वर पर अटूट विश्वास होता है। दोस्तों, लास्ट में जो नाम बताया गया है वह है व नाम वाले लोग बहुत ही दयावान और निडर होते हैं। दोस्तों, जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर से आरंभ होता है, यह बहुत ही मेहनती होते हैं और इनका दिमाग भी काफी तेज होता है। इस नाम वाले व्यक्ति अपने हर मुकाम को शीघ्र प्राप्त करने में विश्वास रखते हैं। ज्यादातर इस नाम के लोग व्यवसाय क्षेत्र से।
ही जुड़ जाते हैं। ये अपना सपना साकार करने के लिए कोई भी जोखिम लेने के लिए तैयार रहते हैं, जिससे ये अपने बिजनेस को बहुत आगे तक ले जाते हैं। दोस्तों, ऐसे लोग जो इस वीडियो में बताए गए हैं, ये सभी लोग हमेशा मालिक बनकर ही रहते हैं। दोस्तों, हमारे भाग्य में जो लिखा होता है, हम सही रास्ते पर चलते हैं, तभी हमें मंजिल मिलती है। दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला वीडियो आप तक सबसे।